हाई अवरीबन वेल्कम निन कॉमर्स एस प्रमिस टाइम है विधा नुमेरिकल्स ऑफ बोद मैथेट्स ऑफ इंकम मैथेट एंड एंड एक्स्पेंडिचर मैथे तो जैसे पिछली ग्लास के अंदर हमने वेल्जुआइड मैथेट के नुमेरिकल्स देखेते हैं और साथ में ह मैं आपको इंकम मैथेट और एक्स्पेंडिचर मैशेट से होने वाले नुमेरिकल्स के स्टेप्स थे मैंने आपको बता दिये थे अब मैं साथ साथ इसको सॉल्व करूंगा यह आपको एंड पेटेपस ही निकालना है इस डाटा किवन है रेंट है रोयलेटी है को बभलेट पास को खूशं मेर ना हो तो हमसके تीन पार्ट थे एक था virgin service in cash, एक virgin service in kind और एक social security contribution by employer तो commentional employees के तीम parts में विजिन service given है 800 और यह virgin service मेना आपको दो बताये थे in cash और in kind अजब अलग से आपको kind नहीं दे रखा मतलब यह virgin service के ताथ cash भी यह पूरा आपका virgin service का part हो गया 800 रुपे ठीक है यह virgin service का cash and kind दोनों पार्ट हो गया, साथ साथ दे रखा है employer contribution to social security schemes, 200 rupees, तो 200 पर आप यहां पर add करते हो, तो vision salaries in cash and kind आपका 800 हो गया, और social security contribution आपका हो गया, 200 by employer, अगर employee का लिखा होता, तो उसको include नहीं करते हैं, ओके, इसके वाद आपको चाहिए operating surplus, operating surplus में तीन पार दाते हैं, rent, interest, profit पहले के कर देते हैं, rent के अंदर आपको बढ़ाता है, rent भी, royalty भी, imputed rent भी, तो rent का पार्ट है इसके अंदर 1400, reality का पार्ट है 200, तो यह दो गया, आपका first component इस operating surplus का, rent और royalty का, दूसरा है interest, interest है इसके अंदर 1500 रपे, और तीसरा पार्ट होता है profit का, अब profit आपको given है 500, अगर profit given ना होता, तो आपको पता, इसके तीन components हो थे, एक corporate tax, एक dividend और एक undistribute profit, लेग लेगर profit ही given है, तो आपको किसी और component की जरूरत नहीं है, और तीसरा component जो है, वो है mixed income, जो है 1000, ओके, तब इन सब को add किया, इन सब को add करके, 1000, 24, 26, 41, 51, 100 आपका आपका आगया NDPFC, ओके, तो यह आपका income method से कैसे चीज़ों को use करना है, deposition use करते हैं, अगर आपको कोई gross में convert करना हो था, पर यहाँ पर आथा नहीं था, इसलिए आपका यह part ही खतम हो जाता है, ओके, तो income method को इस तरह चीज़ों करना है, आपने, चोदा दो, अच्छे 500 हमने, इसमें profit को add नहीं क social security contribution का, उसके बाद operating surplus में rent और quality का part, interest का part और profit का part 500 जो आपने यहाँ चोड़ दिया था, और यहाँ पर साथ में आगया mixed income का part, तो यह आपका पूरा 56,100 हो गया, अटीपिटासी, और यह मैंने आपको करके दिखाया है, यहाँ एक एक आइटम के साथ सारी चीज़ लिखके ठीक है, इसको आप देख सकते हो, revise कर सकते हो, कुछ भी problem हो, इसके अंदर कोई चीज़ आपको समझना आ रही हो, तो comment section में आप लिखके भीज़ देना, अब एक और question पर करते हैं, जिसके अंदर हम national income calculate करेंगे, अब हम जो questions करने जाने हैं, दोनों method से, income method से और expenditure method से, दोन income method से, फिर expensive method से, तो मैं, यहाँ पर solve कर रहा हूँ, पहले income method से, income method से, हम सबसे लिए निकालते हैं, NDP at FC, ठीक है, इसमें, सबसे पहला component होता है, हमारा compensation employees, आप question के अंदर देखो, आपको यहाँ पास compensation सबसे पहले given है, 1200 रुपीज, यह हम 1200 रुपीज, यहाँ पर डाल दे है, ओके, यह 1200 हो गया हमारा, NDP at FC का पहला component, compensation of employees, दूसरा component में चाहिए operating surplus, अगर operating surplus गिवन नहीं है, आपको पूरे question के अंदर आपको पास कहीं पभी, तो आपको तीन component उसके होते हैं, rent, interest and profit, अब rent है, interest है, profit है, तीनों चीज़ इस question में given है, तो मैं यह operating surplus की जगे, नाम लिखने है, rent, interest and profit, यह पूरा part हो गया आपका, पहला commission applies का, दूसरा rent, interest, profit, operating surplus का, तो मैं इसको अलग-अलगी plus कर रहा हूँ, rent के अंदर, rent आपको दे रखा है, इसके अंदर 400, interest दे रखा 620, 400 plus 620, और profit आपका है, इसके अंदर 800, ओके, यह तीनों component मैंने add कर दिये, यह होगा, operating surplus का part, और तीसरा part आपका है, mixed income का, और mixed income गंदर क्या, self-employed के नाम से देखो, income आपको दे रखी होगी, mixed income, self-employed दे रखा 700, तो 700 आप यहाँ पर, इसके साथ add कर दो, अब आपका तीनों को add करके, 16, 622, 3000, 3720, ओके, यह आपका हो गया, NDP at FC, और आपको निकालना, national income जो की होता है, NNP at FC, तो आपको क्या करना है, NDP at FC आपको already आ चुका है, इसमें सर्फ आपको domestic को national में convert करना है, जो की NFIA की थ्रू हो जाएगा, net factor income from abroad, 3720, NDP at FC, और NFIA का जो part है, यहाँ देखो, net factor income from abroad, आपको second number भी दे रखा है, minus 20, यह, minus 20, minus 20, यहाँ पर आप bracket में लिखो, minus 20, तो आपका answer आजाएगा, 3700 करोर, यह सारे answers, आप यहाँ पर करोर्स में लिखा होगा, तो यह सारी figures आपको, अगर करोर्स में होगी, तो करोर्स में, और lakhs में होगी, तो lakhs में, तो यह, मैंने आपको income method का, यहाँ करके दखाया, जो की आगे, पुरा solve किया हुआ है, एक-एक step के साथ, अब, expenditure method, expenditure method से हम यहाँ पर solve करते हैं, इसको, तो आपके पास, इसमें निकालते हैं, GDP at MP, सबसे पहले, और इसमें चार components हमारे पास होते हैं, private final, comment final, तो private final consumption expenditure पहला component है, तो private final consumption expenditure देखो, आपको यह दे रखा है, 2000 रुपीस, तो 2000 रुपीस को हमने, यहाँ पर show कर दिया, second component होता है, government final consumption expenditure, ओके, तो government final consumption expenditure, आपको दे रखा है, 1100, सबसे नीचे, तो यह 1100, आप यहाँ लिख दिया, तीसरा component होता है, gross domestic capital formation, gross domestic capital formation का जो पार्ट है, वो आपको यहाँ पर दे रखा, net domestic capital formation, मैंने आपको बताया था, कर net दे रखा हो, तो आपको इसमें depreciation plus करके gross बना सकते हो, मतलब net domestic capital formation आपका दे रखा है, 770, इसमें आपको depreciation plus करने पड़ेगी, और depreciation का दूसरा नाम होता है, consumption of fixed capital, ठीक है, यह दोन चीजें, आपके मिलके बनेगी, gross domestic capital formation, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, third item, net domestic capital formation, plus depreciation, तब जाके बनेगा इसका third component, gross domestic capital formation, यह था हमारा 770, और यह हमारा है 130, ओके, 770, 130, और मैंने आपको यह भी बढ़ाया था, इस कोशें में नहीं है, लेकिन अगर आपको यहाँ पर fixed capital formation दिया होता, तो हम इसमें change in stock पर एड़ करते, ओके, तो लेकिन यहाँ पर fixed नहीं है, इसे change in stock के ज़रोत नहीं पड़ेगी, उसके बाद हमारे पास fourth item होते है, net exports, और net exports दे रहा है, इसके अंदर minus 30, तो यहाँ पर अगला component आएगा, net exports का, और जो की है, minus 30, ओके, यह आपको total करेंगे, 3100, और यह 900, 4000, 4000 में तो 30 minus करेंगे, तो 3970, ओके, यह आपको अगए GDP पर, लेकिन आपको निकालना है, national income, और national income निकालने के लिए GDP, at MP में आपको convert करना है, पहले gross और net में, gross को net में minus करोगे, calculate करोगे, depreciation minus करना पड़ेगा, MP को FC पर आने के लिए आपको net inner taxes minus करना पड़ेगा, और domestic को national में आने के लिए आपको net factor income from abroad को plus करना पड़ेगा, यह 3970 में पहले depreciation minus करेंगे, और depreciation आपके पास given था, 130 और net inner taxes given है, 120, 130 और 120, 130 depreciation और 120 net inner taxes और NFI प्लेस करना है, और NFI पहले भी use किया था हमने, यह देखो, नहीं, net factor income और देखो, यह दिरका minus 20, ओके, यहां use किया था, यह minus 20 आपको इसकी जगे उठ करना है, अब answer देखो कितना आ रहा है इसका, इसका answer आ रहा है 3970, में से आपको minus करना है तीन चीज़े, 130, 120, 20, तीनों minus करने वाले है, 270 और minus करके आपका आ गया 3700 करोड और यह भी answer आपका इससे match कर गया, तो हमने दोनों method से answer निकाल के दिखा और दोनों method में आपको करके दिखाए हैं और यह दोनों आपके already इसके अंदर मैंने आपको एक income method से और expenditure method से solve करके यहां पर लिया होगा, तो यह हमारा question होगा, जिसमें income expenditure method दोनों को use करके हमने national income को calculate किया, चलिए एक और question, अगर इस question में कोई doubt हो, कुछ भी चीज़ पूछ नहीं हो, आप comment section में लिखे है दरूर, मैं हमेशा आपके पास इसमें answer देने का तयार रहोगा, तो learn and commerce की इस वीडियो को देखते रही है, और साथ-साथ इनके comment section में डालते रही है, ताकि मुझे feedback मिलता रहा है, आपको समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है, एक और question करते है, national income calculate करना यहां पर भी expenditure method से, और income method से, दोना method से, ओके, और मैं यहां पर आप पहले expenditure method से इस फॉल करते हैं, और फिर income method से, यह आपके पास 15 item से रखे हैं यहां पर, तो पहले यहां पर हम expenditure method यूज़ करते हैं, इस expenditure method में, जैसे भी बताया था, सबसे पहले आपको GDP at mp निकलता है, और जिसमें पहली item होते हैं मारी private final consumption expenditure, दोबारा revise हो जाएगा, private final consumption expenditure आपको देरखा 210 और government final देरखा 50 second items की, private final 210, और government final consumption expenditure आपकी second item है, 50 रुपीज की, उसके बाद आपको चाहिए capital formation वाला पार्ट, जो मैंने को बता है, gross domestic capital formation, देखो कोशन में given क्या है, यहां given है net domestic fixed capital formation, तो आपको चाहिए gross domestic capital formation, सबसे पहली बात आपको net को gross बनाने के लिए depression करना पड़ेगा, और क्योंकि fix दे रखा है, fixed capital formation में changing stock भी add करना है, तो दोब चीज़े करना है, इसके अंदर net domestic fixed capital formation, पड़े मैं लिख देता हूँ यहां पर, कि आपका अगर यहां पर net domestic fixed capital formation है, तो यहां पर आपको net को gross बनाने के लिए depression भी plus करना है, और fixed word दे रखा है, इसलिए इसमें changing stock भी add करना है, ओके और fourth item वारी होती है, net exports, तो अब इसको solve करते है, net domestic fixed capital formation, यह given है आपके पास 25, और deposition देखो, question में कहा है, deposition question में आपका यहां दे रखा है, consumption of fixed capital के नाम से 25, तो इसका मतलब net domestic fixed capital पच्छिस और यह deposition भी 25, तो इस bracket के अंदर, 25 अपने NDFCF डाला, 25 deposition डाला, और changing stock, changing stock आपका जो है, इस question में गिवन है 15, ओके, तो यह 15 यहां पर लिख दिया, उसके बाद, अगला step है, net exports का, net exports आपको question में, यहां given है, minus 5, ओके, तो minus 5 को हम यहां पर put कर देंगे, अब इसका answer देखो, 260, यह दोनों हो गए, इधर आ रहा है 25, 25, 65, minus 5, तो total जो answer place करके आएगा, वह आ जाएगा, 320, और आपको निकालना है, national income, NNPATFC, जिसको convert करने तरिका बोई रहेगा, GDP, सबसे पहले gross को net बनाओगे, तो depreciation minus करना पड़ेगा, market price को factor cost पर ले जाओगे, तो net in direct taxes minus करना पड़ेगा, net in direct taxes, और domestic को national में convert करने के लिए, NFIA को place करना पड़ेगा, तीनों components को use करते हैं, 320 GDP, NMP, depreciation, हमारे पास पिछले अभी देखा था, हमने consumption of risk capital 25, तो 25 हो गए, depreciation minus करना है, net in direct taxes देखो, net in direct taxes आपके पास question में, यहां दे रखें, 9 और 10 नंबर पे, indirect taxes दे रखें, अगर आपके पास in direct taxes subsidies दोनों हैं, तो दोनों को minus करके, आप net in direct taxes निकाल सकते हैं, 30 और 5, तो यहां पर हम use करेंगे इसको, 30 minus 5, उसके बाद चाहिए आपको net factor income from abroad, net factor income from abroad, अलग से नहीं दे रखा, आपको अलग-अलग करके factor income from abroad और factor income to abroad दे रखें, तो दोनों को आप use करोगे, factor income from abroad minus factor income to abroad, 5 minus 2, तो factor income from abroad minus factor income to abroad, अब इससे answer निकाल लेंगे हम, 320 minus, यह 25 है, यह भी 25 है, और यह plus 3 है, तो 320 में से 50 minus किया, 270 plus 3, 273, यह figure आगी आपकी national income की, ओके, उसके बाद, अब हम calculate करते हैं, income method से, income method के अंदर हम निकालते हैं, directly first step में, NDP at FC, जिसमें सबसे पहले चाहिए होता आपको compensation of employees, आप compensation of employees देखो, कहां है, यहां आपको दे रखा, vision salaries, compensation of employees नहीं है, तो wages and salaries दे रखा है, और employer का contribution दे रखा है, अब वेजन salaries में cash का अंद दोनों आगए, अलगत दुरोत नहीं है, और जो employer का contribution है, SSE का, यह 30 का 10, तो 170 और 10, यह आपका first component जुड़ेगा, compensation of employees की जगा, तो compensation of employees की जगा आप लिखो, wages and salaries, plus employer का contribution है, employer contribution to social security schemes, यह हमारा था, 170 और वो 10, तो 170 हमने यहां पे किया, और 10 आपका social security scheme का हो गया, यह total हमारा first part खतम हो गया, second adding में चाहिए operating surplus, अब operating surplus के अंदर क्या आपका चाहिए होता है, rent, interest and profit, आपको profit given है, 45, interest given है, 20, और rent भी given है, 25, तो तीनों component को add कर देंगे हैं यहां आपको, तो rent, interest or profit, okay, values एक बार देखलो, rent किया 25, interest किया 20 और profit किया 45, 25, 20 and 45, यह हो गया, operating surplus के लिए, last में चाहिए mixed income, अब हमारे पास सारे ही use होगे हैं, यानि mixed income कोशन में given नहीं है, सब टिक लग गए, मतलब कोई चीज नहीं बचीए हमारे पास, तो mixed income इसके अंदर है ही नहीं, तो अब मान के चलो mixed income आपकी 0 है, this is 0, टोटल हमारा हो गया, 180 यह हो गया, और 90 यह हो गया, टोटल हो गया 270, अब चाहिए आपको national income, और इसके अंदर direct होता है, NDP at FC आपके पास आचुका है, सिर्फ आपको domestic को national में convert करने लिए, net fetter income from abroad को add करने है, तो आपके पास already 270 आचुका है, और NFIA आपके पास यहाँ पर भी यूज किया था, अमने देख को 5-2, fetter income from abroad minus fetter income to abroad, ओके 5-2, तो आपका हो गया 270 plus 3, 273, यह जो आंसर है, यह 273 यहाँ से आपका match कर गया, ओके, तो यह आपका expenditure income method, यह मैंने solve कर दो दिखाया, यहाँ पर आपको income method से 273 करोड और expenditure method से 273 करोड, यह आप सब answers करोड में लिख दो, यह वाला answer, this answer, यह 270 करोड, 273 करोड, क्योंकि कोशन में normally, करोड में सारी फिगर्स आती हैं, तो सारी फिगर्स इन करोड होंगी, ओके, तो यह मैंने आपको यह कोशन भी करा दिया, तो आपको आज के numerical section के अंदर, मैंने आपको income method, expenditure method के दोनों formula को apply करना सिखाया है, किस किस तरह से कौन सी चीज़ को कहाँ पर डालना है, ओके, तो यह हाँ मारा आज की class का आखरी question, और आप अगली classes के लिए, मैं आपको इसी chapter के कुछ और objective type questions भी अदूंगा, लेकिन आने वले classes के लिए, तो आज के लिए इतना ही, stay connected with learning commerce, thank you once again, goodbye.